इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। T-Spey 1 milligram 10 milliliters injection is used in the treatment of bleeding esophageal varices, यानी कि bleeding from dilated veins in the food pipe leading to your stomach. यह छोटी ब्लड वेसल की दीवारों को सिकोड़ता है और प्रभावित नसों में ब्लड फ्लो को कम करता है। T-Spey 1 milligram 10 milliliters injection is given by a healthcare professional. आपको घर पर यह दवा खुद से नहीं लेनी चाहिए। आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि इस दवा की कितनी खुराक और आपको उसे कितनी बार लेना चाहिए। इसे केवल फूड पाइप यानी कि एसोफेगस में गंभीर या जीवन के लिए घातक ब्लीडिंग की बीमारी वाले रोगियों को दिया जाता है। इस दवा का इस्तेमाल करने से सिरदर्द, धीमी हृदय गति, high blood pressure, peripheral vasoconstriction और peripheral ischaemia, low blood pressure जैसे कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स दूर नहीं होते या बिगड़ जाते हैं तो डॉक्टर को बताएं। इस दवा का उपयोग करने से पहले अगर आपको अपने दिल, लिवर या किडनी में कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। आपको अपने डॉक्टर को उन अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जिन्हें आप ले रहे हैं। यह दवा बच्चों और किशोरों को नहीं दी जाती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।